नमस्ते दोस्तों, आज का विचार धीरूभाई अम्बानी के बारे में है। तो आइए जानते हैं धीरूभाई अम्बानी के विचारों के बारे में। सबसे बड़ा सोचो, जल्दी सोचो और सबसे पहले सोचो, क्योंकि विचारों पर किसी एक का अधिकार नहीं है। अगर आप दृढ़ संकल्प और पूरी मेहनत के साथ काम करेंगे तो आपको कामयाबी एक दिन जरूर मिलेगी। बुरे वक्त में आप अपने लक्ष्य को मत छोड़िए और इस बुरे वक्त को अवसर में बदलिए। जो सपने देखने की हिम्मत रखते हैं वो पूरी दुनिया जीत सकते हैं। आपके चारों ओर अवसर ही अवसर हैं, बस आपको उनको पहचानना और उनका लाभ उठाना है। ना शब्द को मैं हमेशा अनसुना करता हूँ। किसी भी काम में लाभ पाने के लिए आपको स्वयं ही प्रयत्न करना होगा, क्योंकि आपको किसी भी काम में लाभ देने के लिए कोई आमंत्रित नहीं करेगा। अगर आपको अपने द्वारा चुने हुए रास्ते पर भरोसा है, इस पर चलने का साहस है, हर कठिनाइयों को जीतने की शक्ति है तो आपका कामयाब होना निश्चित है। अगर आप अपने सपनों को पूरा नहीं करोगे तो कोई और आपको अपने सपने को पूरा करने के लिए आपका प्रयोग कर लेगा। हमारे सपने में लक्ष्य बड़े होने चाहिए, महत्वाकांक्षा अधिक होनी चाहिए और हमारे विचारों में गहराई और प्रयासों में महानता होनी चाहिए। अगर आप किसी लक्ष्य का सपना देखते हैं तो आप इस लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। हम में से हर किसी के पास समान अवसर होते हैं और ये बात सभी के लिए सत्य है। मैं हमेशा अपने देश हिंदुस्तान को एक महान आर्थिक महाशक्ति बनने का सपना देखता हूँ। लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है, यह जानने की महत्वाकांक्षा ही मेरी कामयाबी का रहस्य है। अगर आप गरीब पैदा हुए हैं तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, लेकिन अगर आप गरीब ही मर जाते हैं तो इसमें फिर आपकी ही गलती है। हम भारतीयों की सबसे बड़ी परेशानी यह है कि हम लोग बड़ा सोचने की आदत को भूल चुके हैं। हम अपने ऊपर शासन करने वालों को नहीं बदल सकते, लेकिन जिस तरह से वे शासन करते हैं उसे बदल सकते हैं। मैं जीवन के अंतिम सांस तक काम करना चाहूँगा, क्योंकि मेरी रिटायरमेंट की एक ही जगह है और वो है शमशान। समय सीमा पर काम खत्म कर लेना काफ़ी नहीं है, मैं समय सीमा से पहले काम खत्म करने की अपेक्षा करता हूँ। यदि आप दृढ़ संकल्प के साथ और पूर्णता के साथ काम करते हैं तो सफलता आपका पीछा करेगी। युवाओं को एक अच्छा माहौल दीजिए, उन्हें प्रेरित कीजिए, उन्हें जो चाहिए वो सहयोग दीजिए। हर युवा एक अपार ऊर्जा का स्रोत है, वो सफल होकर दिखाएगा। फ़ायदा कमाने के लिए न्योते की ज़रूरत नहीं होती। आपको कुछ अच्छा कमाने के लिए जोखिम उठाना ही पड़ेगा। कभी हार न माने, हिम्मत ही मेरी सबसे बड़ी ताकत है। मेरा विश्वास है कि अवसर हम सभी के आस-पास है, कुछ लोग उसे हासिल कर लेते हैं, वहीं दूसरे उस अवसर को जाने देते हैं। मेरे भूतकाल, वर्तमान और भविष्य के बीच एक ही कारक है, रिश्ते और विश्वास। यही हमारे विकास की नींव है।
धीरूभाई अम्बानी के किस विचार से आप प्रभावित हुए हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।